दोस्तों, आज मैं आपको Two pin socket का connection diagram द्वारा करके दिखाने जा रहा हूं। अब मैं इस Two pin socket को पलट देता हूं, पलटने के बाद आपको दिखाता हूं। देखिए, मैंने इस Two pin socket को पलट दिए हैं। ये Two pin socket का पीछे वाला भाग है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि diagram द्वारा किस तरह से Two pin socket का connection किया जाता है। अब देखिए, यहाँ पर आप जो इन दोनों पॉइंट को देख रहे हैं Two pin socket का, इसमें आप phase और neutral किसी भी पॉइंट पर आप दे सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसमें उल्टा सीधा नहीं होता है। ठीक है, तो मैं इसमें आपको दिखाता हूं कि देखिए, आप चाहें तो इस तरह से phase और neutral दे सकते हैं, ठीक है, या फिर आप चाहें तो इसे पलट कर भी phase और neutral दे सकते हैं। इस तरह से। इस तरह से एक Two pin socket का connection पूरा हो जाता है। अब मैं आपको दो Two pin socket का connection करके दिखाने जा रहा हूं diagram द्वारा। अब देखिए, यहाँ दो Two pin socket है, तो इसका connection किस तरह से करना है वो मैं अब आपको बताता हूँ। देखिए, आपको इस तरह से Two pin socket में वायर जोड़ लेना है, ठीक है, और इसमें phase और neutral कहाँ देना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें phase और neutral देखिए आप इस तरह से दे सकते हैं, या फिर आप इसे चाहें तो पलट के भी phase और neutral दे सकते हैं। देखिए, इस तरह से आप phase और neutral का connection दे सकते हैं। तो इस तरह से दो Two pin socket का connection पूरा हो जाता है। अब मैं आपको तीन Two pin socket का connection करके दिखाने जा रहा हूं। अब देखिए, यहाँ पर तीन Two pin socket है, तो इसका connection किस तरह से करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको करना ये है कि देखिए, वायर लेना है और इस तरह से तीनों socket में वायर को जोड़ लेना है। अब इसमें phase और neutral कहाँ देना है, तो इसमें phase और neutral आप चाहें तो इस तरह से दे सकते हैं, या फिर चाहें तो आप phase और neutral को पलट कर भी आप phase और neutral connection दे सकते हैं। देखिए, इस तरह से, इसमें भी उल्टा सीधा से कोई लेना देना नहीं है। तो इस तरह से तीन Two pin socket का connection पूरा हो जाता है। अब मैं आपको चार Two pin socket का connection करके दिखाने जा रहा हूं। तो देखिए, यहाँ पर ये चार Two pin socket है, तो इसका connection किस तरह से करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह से आपको चारों socket में वायर जोड़ लेना है और आपको क्या करना है, इसमें phase और neutral connection देना है। तो इसके लिए आपको चाहे तो आप इस तरह से phase और neutral connection दे सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसका connection को पलट भी सकते हैं। phase और neutral को आप चाहें तो आप इसे पलट कर देखिए इस तरह से phase और neutral connection दे सकते हैं। तो इस तरह से इस चार Two pin socket connection पूरा हो जाता है। अब मैं आपको पांच Two pin socket connection करके दिखाने जा रहा हूं। तो देखिए, यहाँ पर आपको पांच Two pin socket दिख रहा है, तो इसका connection किस तरह से करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ।
देखिए इन सभी socket में इस तरह से आपको वायर जोड़ लेना है और इसमें phase और neutral connection देना है। तो phase और neutral connection आप चाहें तो देखिए इस तरह से आप दे सकते हैं phase और neutral connection, या फिर आप इसे पलट कर भी phase और neutral connection दे सकते हैं। इसमें भी उल्टा सीधा नहीं होता है। तो दोस्तों इस तरह से 5 Two pin socket connection पूरा हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।